हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। अगर आपको कोई एक एडवेंचरस से मिस्टीरियस से वर्ल्ड के अंदर लेके जाए ना, बोलता यार ये नरेशन है, उसके अंदर दो बहुत क्रिटिकल एस्पेक्ट होते हैं कि आपका जो वर्ल्ड बिल्डिंग है वो किस तरीके से हो रहा है। कि आपको ऐसा लगता है कि आप अपने कमरे में नहीं बैठे हो और जेन्युइनली इन विचेस की दुनिया के अंदर चले गए हो, या फिर बाहुबली के केस में माने तो ये जेन्युइनली आप कोई महिष्मती के अंदर चले गए हो, आपको ऐसा लगता है कि आपकी सीट यहाँ नहीं है वहाँ पर है। तो अगर आपको इस तरीके की सीरीज मैं रिकमेंड करूँ तो क्या आप देखना चाहोगे? मैं आपको वैसे रिकमेंड करूंगा कि देख ही डालो, बाकी सारी चीज़ें छोड़ो। इसके अंदर Alexandra Daddario हैं, वैसे तो ये काफ़ी ज़्यादा हॉट हैं, इनकी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी है because the way she looks, but यहाँ पर इन्होंने बहुत ही इफेक्टिव तरीके की एक्टिंग करी है। ये एक विच है जो इनको डिस्कवर होता है। सीरीज़ का नाम है Mayfair witches. Amazon Prime Video के ऊपर ये अभी अवेलेबल है। एएमसी पे पहले ये रिलीज हुई थी, एएमसी अनफॉर्चुनेटली इंडिया के अंदर नहीं आता, लेकिन अमेजॉन पे आपको देखने को मिलेगा। जब ये ट्रेलर आया था इसका कि जी अमेजॉन के ऊपर ये आने वाला है, तो मैंने कहा यार ये इतनी आर्टिस्टिक तरीके से जो इसकी रिप्रेजेंटेशन है, जो वर्ल्ड बिल्डिंग है, मतलब इतनी खतरनाक तरीके की सीरीज अभी तक कहाँ छुप के बैठी हुई थी। आ, मुझे लगा कि इसके अंदर बहुत कुछ हो रहा है, इसके अंदर बहुत सारे किरदार हैं, over lot of centuries the narration is happening. तो क्या ये आपको देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए? वैसे मैं तारीफ तो काफ़ी ज़्यादा कर चुका हूँ। यहाँ पर आपको डॉक्टर रोवन फील्डिंग की कहानी दिखेगी जो कि अलेक्जेंड्रा ने निभाई है। वो अचानक से किसी वजह से कुछ परेशानी से गुजर रही होती है और उसको ये डिस्कवरी होती है कि भाई वो तो विच है, Mayfair Witches की फैमिली से आती है, लेकिन ये जो विच है ये किसी से सप्रेस्ड है। ये सप्रेशन कहाँ से हुआ है, किसने किया है, ये इससे कैसे निपटेगी। इसके अंदर बहुत सारी psychic, psychological, supernatural, thrilling, adventurous drama type की राइड के अंदर आपको लेके जाया जाता है। और ट्रस्ट मी, जब बहुत सारे जॉनर्स एक साथ जुड़ जाते हैं तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी डायरेक्टर साहब के पास एडिशनली हो जाती है कि इसको जस्टिफाई भी करना है। और इसका जो टूल उन्होंने अपनाया है कि इसको जस्टिफाई कैसे करें, कि ड्रामा कहाँ आएगा, तो आपको इमोशन इवोक करना है, आपका सुपर नेचुरल जो बिहेवियर है, जो इनका घर दिखाया गया है जितना लोनली सा लगता है, वहाँ पर दीवारों पर किस तरीके से कुछ चीज़ें इन्होंने कलाकारी करके दिखाई है, ये सारी जो बातें हैं। और आ, कुछ रिवाइंड प्ले भी इस तरीके से दिखाया कि आपको ऐसा लगता है कि ये सारे जॉनर्स जो हैं बहुत ही ज़्यादा तरीके से अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट है। विजुअली ये काफ़ी ज़्यादा अपीलिंग आपको लगेगी, बहुत ही रिच तरीके की ये सीरीज़ आपको यहाँ पर नज़र आने वाली है। और जो नरेशन है, जैसे मैंने बोला, क्योंकि मल्टीपल टाइम लैग्स के अंदर ही आता है, सेंचुरीज तक जाता है, सब प्लॉट्स आते हैं, वो आपको इरिटेट नहीं करते हैं, बट वो हेल्प करते हैं कि आपकी जो स्टोरी के अंदर जो मिस्ट्री है वो ढंग से हो जाए। तो मेरे ख्याल से ये जो पीरियड हैंडलिंग है यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से हुआ है। उसके अंदर जो चेंजेस आने चाहिए थे, how the society thinks for example, और उसके अलावा एक लेयर डाल दो कि आप वेशभूषा क्या पहनते हो, वो उसमें भी चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से हैंडल करी गई हैं। ये जो मिस्टीरियस वर्ल्ड बनाया गया है, तलमास का यहाँ पर बोला जाता है सीक्रेट सोसाइटी को, जो साइकिक पावर सुपर नेचुरल को स्टडी करता है, उसके अंदर काफ़ी सारे एस्पेक्ट आ जाते हैं विचर्स वाले के लिए। और फिर ये जो विचेस हैं जो सप्रेस्ड हैं सोटो से, लैशर से, उसका जो रिलेशनशिप और डायनामिक्स यहाँ पर एस्टैब्लिश किया गया है वो एक सुपर विलन की तरह आगे तो आता है, but at the same time उसके अंदर बहुत ही कॉन्वर्सेशनल है, मतलब it's not like outright villain जिससे जाके आप डिशुम डिशुम करके लड़ लोगे। तो ये काफ़ी मेरे को इफेक्टिव लगा आ, जिस तरीके से इसका नरेशन है। अगर मैं ये बोलूँ कि इसका कोई डाउन साइड है सीरीज का, तो मैं सिर्फ एक ही बोलूँगा कि आ, क्योंकि मैंने बताया आपको जैसे बहुत सारे सब प्लॉट्स चलते हैं ओवर the centuries चाहिए डाइवर्सिफाइड है, तो कहीं ना कहीं जो स्टोरी जो है और जो कुछ आ, हो रहा है स्टोरी के अंदर वो और जो मुद्दा चल रहा है वो सुपरसीड कर जाता है कैरेक्टर डेवलपमेंट से, क्योंकि आए गए भी हो जाते हैं कैरेक्टर्स, तो जब आप पूरा इन्वेस्ट होने लगते हैं तो थोड़ा सा एक डाइवर्जन जरूर क्रिएट होता है, लेकिन वो कोई बहुत मेजर पॉइंट नहीं है। जब आप ये देखोगे आपको ये काफ़ी रिच कंटेंट लगेगा कि इसके अंदर बहुत कुछ था बोलने के लिए, जिसकी वजह से ये रिन्यू भी हो गया सीजन टू के लिए। मोस्ट प्रॉब्ली ये अगले साल आएगा। ये I think 2023 के अंदर ही रिन्यू हो गया था। इसकी प्रोग्रेस क्या है ये तो मेरे को चेक करना पड़ेगा, बट अगले साल तक सुना है कि ये आ जाएगा। और फिर आप इसका सीजन टू जो है पहले सिमिलर तरीके से एएमसी के ऊपर देखोगे और फिर उसके बाद इसको Amazon Prime Video पे भी देखोगे, तो आते आते अगले साल का एंड हो जाएगा। But this story I think is very effectively told. कुछ लोगों को हल्की सी स्लो लग सकती है क्योंकि जो भी साइकिक चीज़ें होती है ना वो अगर वो इमीडिएट बेसिस पे हो जाती हैं तो फिर आप बोलते हो कि ये क्या हो रहा है। तो जेसिका जोन्स अगर आपने देखा हो जो सीजन वन था उसके अंदर भी ऐसी साइकिक प्रॉब्लम्स बहुत सारी थी जहाँ पर आ, जो हीरो थी सेंट्रल सेंट्रल कैरेक्टर जेसिका जोन्स, उसके पास पावर्स भी थी but at the same time उसकी एक वर्नरेबिलिटी थी। तो मच लाइक that यहाँ पर भी जो मेन आपका विचेस का कैरेक्टर ऑब्वियसली उसके पास पावर्स तो कुछ ना कुछ होंगी, उसकी डिस्कवरी भी होगी, but at the same time वो किससे सप्रेस्ड है एक विच होने के बावजूद भी, वो एक इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट हो जाता है इसको देखने का। मैं इसको काफ़ी अच्छा तरीके से रेट करूंगा because मेरे को काफ़ी अच्छा लगा इसका narration style. Four stars out of five, must watch, you should see it now. Bye bye.